हेलो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारे channel civil engineer for you के नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज आपके लिए साउथ फेसिंग प्लॉट में हमने 3Bhk का House Plan का डिजाइन बनाया हुआ है। इसमें आपको कार पार्किंग के लिए भी जगह मिल जाती है। सो यहाँ पे आप प्लॉट की डिटेल देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके पूरा डिटेल समझाने वाला हूँ कैसे हमने डिजाइन किया हुआ है। तो दोस्तों, आपको डेली हमारे चैनल पे ऐसी खूबसूरत House Plan की डिजाइन देखने को मिलेगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। अगर आपको भी हमसे कस्टमाइज PLAN या थ्री डी एलिवेशन बनाना है तो ऊपर हमारा नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे आप कांटेक्ट करके आपके लिए नक्शा या थ्री डी एलिवेशन बना सकते हैं। तो दोस्तों, मैं अभी आपको प्लॉट की डिटेल समझा देता हूँ किस तरह हमने डिजाइन किया हुआ है। तो वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी अच्छे तरीके से समझ में आ सके। सो यहाँ पे देख सकते हैं 34 फीट उसकी चौड़ाई रहेगी, लंबाई उसकी 35 फीट रहने वाली है। आपको सिर्फ सामने की तरफ रोड रहने वाली है और बाकी तीनों तरफ दूसरे के मकान बने हुए हैं। तो प्रॉपर वेंटिलेशन और वास्तु के हिसाब से यहाँ पे हमने डिजाइन किया हुआ है। तो पूरा डिटेल में समझते हैं किस तरह क्या रहने वाला है। तो दोस्तों, साउथ की तरफ जैसे कि हमने बताया कि रोड का अप्रोच रहने वाला है। ये डिजाइन हमने हमारे क्लाइंट के लिए बनाई थी, तो अगर आप भी बना सकते हैं अगर आपको चाहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं 9 फीट वाइड का मेन एंट्रेंस मिल जाता है, मतलब यहाँ पे गेट रहेगा और यहाँ पे आपको पार्किंग के लिए जगह मिल जाती है। तो पार्किंग की साइज रहेगी 9 फीट बाई 13 फीट रहने वाली है। इसमें आपकी बड़ी सी बड़ी गाड़ी आराम से पार्क हो जाएगी। देन उसके बाद यहाँ पे आपको 3 फीट वाइड का पैसेज देखने को मिलता है। आप इसे बरामदा की तरह कंसिडर कर सकते हैं। सो यहाँ पे बरामदे पे पहुंच जाते हैं तो आप इसे बरामदा ही करेंगे तो यहाँ पे आपको 2 स्टेप रहने वाली है और यही से हमने सीढ़ियाँ डिजाइन की है ऊपर की मंजिल पे जाने के लिए। यदि आप इसके नीचे और पार्किंग का स्पेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक छोटा सा गेट भी दे सकते हैं, बट इसे बरामदा की तरह कंसिडर करेंगे तो यहाँ पे इस जगह का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगा। मेन डोर की एंट्री हमने ईस्ट फेसिंग डिजाइन की हुई है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे आपको ड्राइंग हॉल देखने को मिलता है। ड्राइंग हॉल की साइज प्लॉट के हिसाब से काफी बड़ी रहने वाली है, 12 फीट 4 इंच बाई 17 फीट 11 इंच रहने वाली है। इसमें यहाँ पे हमने सिटिंग का प्रोविजन दिया हुआ है और यहाँ पे आपका डाइनिंग टेबल रहने वाला है, जिसमें आपका 6 सिटिंग डाइनिंग आराम से एडजस्ट हो जाएगा। अगर आप एलईडी यूनिट का ऑप्शन देना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। देन उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे हमने एक बेडरूम डिजाइन किया हुआ है, 10 फीट बाई 10 फीट का रहेगा। उसका डोर अपने बेडरूम से ही कनेक्टेड रहने वाला है। देन बेड का प्रोविजन यहाँ पे रहने वाला है, अलमीरा यहाँ पे आप दे सकते हैं और उसके वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे आपको एक विंडो मिल जाती है। देन यहाँ पे हमने साउथ ईस्ट कॉर्नर में डिजाइन किया हुआ है किचन। किचन की साइज रहेगी 9 फीट बाई 10 फीट 1 इंच रहने वाली है। किचन का वर्किंग प्लेटफॉर्म कुछ इस तरह रहने वाला है। आगे यहाँ पे हमने 3 फीट 11 इंच वाइड का वॉश एरिया दिया हुआ है, जिससे अपने किचन को भी वेंटिलेशन मिल सके और इस जगह का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो सके। इससे अपने बेडरूम को भी वेंटिलेशन मिल जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पे आपको बेडरूम देखने को मिलता है, 11 फीट 9 इंच बाई 10 फीट का बेडरूम रहेगा। बेडरूम की ओपनिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं। देन बेड का पोजीशन यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे हमने अलमीरा डिजाइन की हुई है।
और यहाँ पे आपका कॉमन टॉयलेट देखने को मिलता है, आठ फीट बाई चार फीट चेंज का रहेगा। वॉश बेसिन का प्रोविजन यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे काफी बड़ा आपको टॉयलेट देखने को मिलता है। देन उसके बाद यहाँ पे आपका मास्टर बेडरूम रहने वाला है, बारह फीट बाई ग्यारह फीट पाँच इंच का रहेगा। उसका हमने एक अटैच टॉयलेट भी डिजाइन किया हुआ है, चार फीट बाई सात फीट चेंज का रहने वाला है। वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे आपको छोटा सा ओटीएस मिल जाता है, चार फीट बाई तीन फीट छह इंच का, जिससे अपने टॉयलेट इस वाले बेडरूम और यह वाले कॉमन टॉयलेट को वेंटिलेशन मिल सके। तो दोस्तों इसमें हमने 3BHK का डिजाइन किया हुआ है। आपको ये डिजाइन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।